हेलो गाइस, आज का हमारा टॉपिक है Dynamic Typing. हमने प्रीवियस वीडियो में ये पढ़ा था कि what is the variable. Variable is a memory container which store the value. तो let's start. तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम सबसे पहले इसकी डेफिनेशन देखते हैं Dynamic Typing की। A variable pointing to a value of a certain type can be made to point to a value of different type. यानी एक कंटेनर होता है, जैसे for example x is equal to 10, तो आपका जो x है, x तो हमारा हो गया variable और 10 इसकी वैल्यू, जिसको हम बोलते हैं इनिशियलाइजेशन। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि we can say that variable x is referring to a value of integer type, यानी x एक एड्रेस है, रेफरेंस में एड्रेस है जिसमें क्या स्टोर है 10, और 10 क्या है integer value. तो later in our program if we assign a value of some other type of variable x, यानी हम ये नहीं कि इंटीजर पे इंटीजर स्टोर कर सकते हैं, हम इसके अंदर करेक्टर भी स्टोर कर सकते हैं, स्ट्रिंग स्टोर कर सकते हैं, फ्लोट भी स्टोर कर सकते हैं। तो let's start. हम हमारे पास एक एग्जांपल है, देखिए हमने कहा कि x में एक 10 यानी एक इंटीजर स्टोर है, फिर हमने इसको प्रिंट किया। प्रिंट करने के बाद कंटेनर के अंदर हमने डाल दिया x के अंदर हेलो वर्ल्ड और हमने वापस से प्रिंट कर दिया x। तो क्या आंसर आएगा, तो देखते हैं above code will yield the output. तो सबसे पहले देखिए, जब हमने x equal to 10 डाला तो ये सीधा को प्रिंट कर देगा, क्योंकि फर्स्ट ऑफ ऑल 10 आया। उसके बाद हमने x में हेलो वर्ल्ड डाल दिया तो क्या हो गया, ओवरराइट हो गया, यानी पुरानी पे नई वैल्यू आ गई, तो हेलो वर्ल्ड। तो देखिए हम इसको एज ए ग्राफिक समझाते हैं। ए, हमारे पास ये x एक कंटेनर है जिसके अंदर हमने क्या स्टोर किया हुआ है 10, हमने 10 इंटीजर 10 डाला हुआ है तो 10 प्रिंट हो गया। हमने वापस से x के अंदर एक दूसरी वैल्यू डाल दी, कौन सी, हेलो वर्ल्ड। तो जो हमारे x integer 10 है वो क्या होगा, वो प्रिंट नहीं होगा, उसकी जगह क्या आएगा, स्ट्रिंग हेलो वर्ल्ड। यानी हेलो वर्ल्ड क्या है, एक स्ट्रिंग है जो आपके data type को मेंशन करता है। तो देखिए 10 इंटीजर, ये भी इंटीजर है। चलिए हम इसको और दूसरे तरीके से समझाते हैं Dynamic Typing में। हमारे पास सपोज करिए एक कंटेनर है, ठीक है, हमारे पास एक बहुत बड़ा कंटेनर जिसका नाम क्या है, x। इसमें हमने एक वैल्यू डाली 10 और x में क्या प्रिंट हो जाएगा, 10, x में 10 आ जाएगा। लेकिन हमने कुछ टाइम बाद हमने उसमें 8 वैल्यू डाल दी, तो यहाँ पे जो 10 है वो हट जाएगा और उसकी जगह क्या आ जाएगा, 8 आ जाएगा। सेम एज it is हमने इसमें 15 डाल दिया, 15 ने क्या किया, 8 को ओवरराइट कर दिया, तो वहां से 8 हट जाएगा और क्या 15 आ जाएगा।
अब यहाँ पे हमने आबू डाल दिया। जैसे ही हमने इसके अंदर आबू डाला तो यहाँ पे 15 था एक्स में तो वो हट जाएगा और यहाँ पे क्या आ जाएगा? स्ट्रिंग यानी डबल कोट के अंदर आबू आ जाएगा। अगर हमने इसके अंदर 18 डाल दिया तो देखिए वापस से ये इंटीजर है तो आबू यहाँ पे रिप्लेस हो जाएगा और क्या आ जाएगा? 18 आ जाएगा। और अगर हमने वापस से एक और वैल्यू माउंट लिख दिया तो ये 18 हट जाएगा और क्या आ जाएगा? माउंट आ जाएगा। तो कहने का मतलब ये तो आपने कभी भी घर में आपकी मम्मी ने रोटियाँ बनाई होगी तो क्या होता है कि जहाँ पे रोटियों को कलेक्ट किया जाता है तो सबसे पहले नई रोटी आती है, फिर उसके बाद दूसरी नई रोटी। तो देखिए एक के ऊपर एक लेयर बनती रहती है। तो आपकी मम्मी जो रोटी देती है कभी भी वो नीचे से नहीं देती, ऊपर से, यानी जो अपडेटेड रोटी होती है वही आपको प्रोवाइड कराती है। ठीक है, तो इसे हम बोलते हैं Dynamic Typing. ये क्या करता है, ये पुरानी वैल्यू को रिप्लेस करके नई वैल्यू को कॉल करता है। तो अब हम मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में।
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we live for it.